आप देख रहे हैं हैड्लाइन्स टीली HD News हाई मेरा नाम है तुशार पांडे और आप देख रहे हैं HD News हाई मैं हूँ दिपिका सिंग और आप देख रहे हैं HD News हाई मैं हूँ दिपिका सिंग और आप देख रहे हैं HD News सिटी स्टार ग्रूप और इंस्टिट्यूट का सिल्वर जुबली वार्शिकोट सो उत्साह के साथ संपन इन दुन विद्यालेओं में वार्शिकोट सो की दोर चल रहे हैं सिकडी में सिटी स्टार ग्रूप और इंस्टिट्यूट 25 वार्शिकोट सो सिल्वर जिबली वार्शिकोट सो उत्साह के साथ मनाया गया स्कूल के डिरेक्टर बीके शर्मा ने बताया कि सिटी स्टार कॉन्विंट हार सेकेंडरी स्कूल कक्षा नरसरी से बारवी तक संचौलित है विद्यार्थियों की संख्या लगभग 35 है तथा यह स्कूल नॉमिनल फीस लेकर बहतरीन शिक्षा प्रदान करने वाला ख्याती प्राप्त स्कूल है यही कारण है कि हमारे यहां के विद्यार्थि आज अनेक स्थानों पर श्रेष्ट परिनाम दे रहे हैं और अपनी फील्ड के सर्वस सर्वा है डिरेक्टर भीका कुमार शर्मा एवं प्रिंसिपल योगेश्वरी सावनेर ने बताए कि विद्यार्थि द्वारा पूरा ध्यान विद्यार्थि एवं उनकी परिक्षा शिक्षा पर दिया जोता है विद्याले में विद्यार्थियों की स्पोर्ट्स एक्चिविटी को भी बढ़ा वद्याज वाता है यही कारण है कि विद्याले के चात्र स्पोर्ट्स में भी अपना नाम कमा रहे हैं आज सिल्वर जुबली अनुल जे फंक्शन पर विद्यार्थियों ने एक से बढ़कर एक लगभग पचास प्रसूतियां दी। इन विकास को द्यान में रखते हुए शिक्षा के साथ खेल एवं संस्कृति को आगे बढ़ाने का भी कारी किया जौरा है। देखिए यह सेटी इस्टार ग्रूप इंसिटूप इसमें करी पांच स्कूल है तो यह भी हमारा रजत जैनती वर्ष है इसकूल की इस्तापना को 25 वर्ष पूर्ण हो चुके हैं और यह जो रजत जैनती वर्ष है हमारे लिए कापी उपलबदी भरा रहा हमारी रोबोटिक् सब्सक्राइब किया था जिसमें सेंट्रल जोन से इंदोर से मात्र तीन टीमें सेलेक्ट भी दिल्ली के लिए जिसमें सिटी स्कूल एक स्कूल है साथ ही इसवार बोर्ड परिक्षाओं में हमारे 160 बच्चों ने फस्क्लास बनाया 20 बच्चों को मुक्वंतरी द्वारा ले सब्सक्राइब करता है कि इंदुस्तान एक रंग बिनगा देश है इसमें अलग लग कर चारे राजिस्तान गुजराथ पंजाब विदार्ब महराष्टा आप कहीं से भी एक रंग उढ़ा के उसको प्रोने की कोशिश करें तो माला काफी लंबी हो जाती है आपने देखा ह होगा हमारे सांशित कारिक्रम में हम लोक नर्थे को परधानता प्रधान करते हैं और पूरे भारतवर से लोक नर्थे खटे करते हैं आज कितने बच्चों आज कि हमारे प्रोग्राम में करीब 400 बच्चों ने पाटिसिपेट किया है